हेलो दोस्तों, नमस्कार। Smkc चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले कल से जो बाजार वापस स्टार्ट हो रहा है, लगातार पाँच दिन यहाँ पे चलने वाले हैं। आप सभी लोगों को पता है इस पूरे मंथ की अगर हम लोग बात करें तो कोई भी पब्लिक हॉलीडे नहीं है एक्सेप्ट 26 जनवरी। सो ज़रूर हम लोग यहाँ पे कहेंगे कि नेक्स्ट जो यहाँ पे हफ्ता रहने वाला है वहाँ पे तो 26 जनवरी नहीं रहने वाला है। मतलब मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो 18, 19, 20, 21, 22। सो ये पाँच दिन यहाँ पे मार्केट यहाँ पे चलने वाला है नॉन स्टॉप। सो यहाँ पे कौन कौन सी इंपॉर्टेंट एक्टिविटी होने वाली है इंडिया में भी एंड उसी के साथ साथ आउटसाइड द इंडिया, जो कि मार्केट को अच्छा खासा प्रभावित कर सकती है, बाजार में अच्छी खासी हलचल क्रिएट कर सकती है, उसी के बारे में इस वीडियो में यहाँ पे बातचीत होने वाली है। तो चलिए दोस्तों फटाफट इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले जरूर कहना चाहूँगा इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट कर लेना, सो ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए मिल जाएंगे। अगर आप चाहो तो STOCK MARKETCLASSES इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो, लिंक ऊपर आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। एंड कल के कुछ इंपॉर्टेंट वीडियोस भी आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, जो कि यहाँ पे मैंने लेट नाइट अपलोड किए थे, सो उसका भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो दोस्तों आप सभी लोगों को पता है यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज़ हमेशा शुरुआत जो होती है वो कोविड से ही होती है। एंड अभी आप लोग देख सकते हैं इंडिया का ग्राफ हम लोगों को हमेशा नीचे जाते हुए देखने को मिल रहा है। सो अच्छा खासा ही परफॉर्मेंस है, प्लस वैक्सीनेशन से रिलेटेड भी बहुत सारी न्यूज़ यहाँ पे आ चुकी है। बट यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट और भी पॉइंट्स है, जैसे कि अमेरिका की अगर हम लोग बात करें तो वहाँ पे स्थिति अभी भी ठीक नज़र नहीं आ रही है। एंड आप सभी लोगों को पता है जो बाइडन की अगर हम लोग बात करें तो वो एक्चुअली मतलब बोलते हैं ना, जो मतलब वो प्रेसिडेंट तो बन चुके थे, बट एक्चुअल में जो उन बोलते हैं ना कि कंट्रोल यहाँ पे अमेरिका का एज अ प्रेसिडेंट उनकी जो शुरुआत होने वाली है वो हम लोग को इसी हफ्ते से यहाँ पे देखने को भी मिलने वाली है। एंड उन्होंने एक स्टेटमेंट भी दिया था कि उनके लिए जो लोगों की जानें हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो ज़रूर इस चीज़ों को भी देखना पड़ेगा कि जो बाइडन अगर अमेरिका में ऐसे ही अगर केसेस बढ़ते रहे तो कोई यहाँ पे डिसीजन लेने वाले है भी या नहीं, क्योंकि अभी तक ऐसा लॉकडाउन से रिलेटेड अमेरिका में कोई बड़ा निर्णय होते हुए हम लोग को देखने को नहीं मिला था। एंड उसी का ही ये परिणाम है जो कि अमेरिका जैसे देश में कोविड में हम लोगों को सबसे ज़्यादा केसेस देखने को मिले हैं। सो अमेरिका के साथ साथ आप सभी लोगों को पता है अगर हम लोग यूरोपियन कंट्रीज़ की भी बात करें, मतलब अगर मैं बात करूं यूके की, सो वहाँ पे भी आप लोगों को पता है कोविड का जो ग्राफ है लगातार बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है। बीच में हम लोग को मार्केट के लिए अगर हम लोग बात करें, आप सभी लोगों को पता है दो दिन पहले यहाँ पे मैं बात करूँ तो मार्केट बीच में नीचे आया था। सो उसके पीछे का जो रीज़न था आप सभी लोगों को पता है यूरोपियन कंट्रीज़ में कोविड वापस इमर्ज होते हुए देखने को मिला था, कुछ जगह पे वापस फ्रेश लॉकडाउन लगते हुए देखने को मिला था। सो यूके के मार्केट या फिर अगर हम लोग बात करें यूरोपियन मार्केट्स, सो वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड वहाँ पे अभी भी कोविड का जो संक्रमण है वो बहुत ही तेज़ी से बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है। सो इस हफ्ते हम लोगों को इस न्यूज़ के ऊपर भी फोकस यहाँ पे रखना है। देखिए बाजार ये ऐसा हो चुका है ना कि कुछ भी एक्सक्यूज़ अगर मिल गया बाजार को तो वो ज़रूर गिरेगा, बहुत ही हायर लेवल पे चल रहा है। एंड सिर्फ इंडिया की नहीं पूरे इंटरनेशनल लेवल की अगर हम लोग बात करें तो सेम स्थिति यहाँ पे बनी हुई है। सो इसीलिए हमारे मार्केट के साथ साथ इंटरनेशनल लेवल के भी जो न्यूज़ रहेंगे वो भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल यहाँ पे प्ले करने वाले। वरना ऐसा हो जाएगा कि इंडिया में सब कुछ नॉर्मल चल रहा है बट बाहरी दुनिया से अगर कोई भी न्यूज़ आ जाती है तो वो मार्केट को नेगेटिवली इंपैक्ट कर सकती है। सो ये थी कोरोना से रिलेटेड इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो कि आप लोगों को पता है। सो आप सभी लोगों को पता है कि कोविड के साथ साथ कभी भी बात होती है तो वैक्सीनेशन की भी अभी न्यूज़ हम लोग यहाँ पे अपडेट कर लेते हैं। और जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया दोस्तों, कोविड के वैक्सीनेशन से रिलेटेड इंडिया में भी आप लोगों को पता है शुरुआत हम लोग को कल से ही स्टार्ट होते हुए देखने को यहाँ पे मिली थी, राइट। अगर मैं इंडिया की बात करूँ तो आप सभी लोगों को पता है जो वैक्सीनेशन का प्रोग्राम है उसमें दो वैक्सीन के लिए यहाँ पे अप्रूवल मिल चुका है ऑलरेडी। अगर मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखा दूँ, नाम ऑलरेडी आप लोगों को पता है बट फॉर्मेलिटी कर लेते हैं। Two vaccine have been granted emergency use approval in India. एक तो कोविशील्ड है जो कि आप सभी लोगों को पता है डेवलप किया है ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी एंड एस्ट्राजेनेका ने। उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करें कोवैक्सीन भी एक वैक्सीन है जो कि यहाँ पे आ, मतलब इमरजेंसी यूज़ के लिए इंडिया में अप्रूवल मिल चुके हैं, जो कि प्रोड्यूस किए in India by Bharat Biotech. So ज़रूर हम लोग कह सकते हैं वैक्सीनेशन आने से क्या हो जाएगा कि जो बाकी के सेक्टर है जो कि कोविड के वजह से बहुत ही ख़राब स्थिति में है, जैसे कि मैं डायरेक्टली नाम लेना चाहूँगा थिएटर जैसे, मतलब सेक्टर मतलब मीडिया सेक्टर, थिएटर, मल्टीप्लेक्सेस, आप लोगों ने देखा वो आज भी अच्छी तरीके से परफॉर्मेंस नहीं दे रहे। हम लोगों ने उनके नंबर्स भी देख लिए, राइट। हाँ, एक्सपेक्टेशन से तो अच्छे नंबर्स ज़रूर दिखाए उन्होंने, बट वो कैपेसिटी पे नहीं है कि जो उनका पुराना परफॉर्मेंस चल रहा था वो कम बैक कब करेंगे, एंड शायद से इसके लिए बहुत ज़्यादा टाइम लग सकता है। सो वैक्सीनेशन से रिलेटेड ये न्यूज़ उन सेक्टर के लिए अच्छा खासा वरदान साबित हो सकता है। सो, दोस्तों वैक्सीनेशन की इंपॉर्टेंट न्यूज़ को कवर करने के बाद अभी हम लोग यहाँ पे आ चुके हैं क्वार्टर थ्री के नंबर्स के ऊपर। यस दोस्तों, आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा अप्रोक्सीमेटली, अप्रोक्सीमेटली कितने पता है 200 कंपनी के नंबर यहाँ पे आने वाले हैं। सो, हम लोग जरूर कह सकते हैं अभी सारे कंपनी को तो कवर हम लोग नहीं कर सकते। अगर एग्जैक्टली नंबर चाहिए तो 193 है, 193 194 रहेगा, बट इतने बड़े एंड अगर हम लोग देखेंगे तो इसमें कौन सी कंपनी नहीं है। अभी आप बताइए 200 कंपनी के नंबर्स रहेंगे तो पूरा मतलब मार्केट के दिग्गज दिग्गज कंपनी के नंबर्स ना हम लोग को इसी हफ्ते पे देखने को मिलने वाले हैं। एंड आप सभी लोगों को पता है कंपनी के नंबर्स ये मतलब बोलते हैं ना फंडामेंटल एनालिसिस के लिए कितने इंपॉर्टेंट होते हैं, आप सभी लोगों को पता है, क्योंकि उससे ही हम लोग को अंदाजा आएगा कि हम लोगों ने आगे कंपनी में कंटिन्यू करना चाहिए कि नहीं। अभी तक जितने भी दिग्गज कंपनी ने जो नंबर पेश किए, चाहे वो टी सी एस इन्फोसिस हो, HDFC BANK हो, विप्रो हो, राइट, इनके नंबर्स मुझे बहुत ही अच्छे लगे। सो, ऐसे ही नंबर्स यहाँ पे आने वाले। अगर कुछ एक दो एग्जांपल दे दूँ तो देखिए बजाज ऑटो है, एशियन पेंट है, बजाज फाइनेंस फिनसर्व रहेगा, राइट। उसी के साथ साथ आईसीआईसीआई जनरल भी आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। बहुत सारे, जैसे मैंने बताया 200 कंपनी के नंबर्स मतलब कौन सी नहीं रहेगी, Federal Bank, HDFC AMC, JK tyre, Biocon, Bandhan bank, SBI card. So बहुत ही मतलब ये ना ज़बरदस्त यहाँ पे हफ्ता रहने वाला है। एंड थोड़ा सा DISCLAIMER पहले ही देना चाहूँगा, ऑब्वियसली 200 कंपनीज अपने नंबर पेश करेगी। सो कभी-कभी प्रैक्टिकली हर कंपनी का नंबर डिटेल में एक्सप्लेन करना शायद से मुश्किल हो सकता है, तो आप लोगों ने भी खुद से कोशिश करनी, जो कि इस चैनल का ही मोटिव है कि रिटेल इन्वेस्टर ने खुद ये चीज़ें सीखनी चाहिए।
पता है कि डिफिकल्ट होता है, नहीं समझ में आता है, बट कोशिश तो करोगे तो कुछ तो समझ में आएगा। सो ज़रूर आप लोगों ने यहाँ पे देखना है, क्योंकि मैन्युअली 200 कंपनीज के नंबर कैसे हम लोग ट्रैक कर पाएंगे, राइट। तो ज़रूर आप लोगों ने भी इस यहाँ पे कोशिश करनी चाहिए। सो कंपनी के जो नंबर्स रहने वाले वो भी इसके चलते ये हफ्ता बहुत ही ज़्यादा कैसे रहने वाला है, बहुत ही बिजी रहने वाला है। और अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे सबसे खास अगर किसी के नंबर रहने वाले तो आप सब लोग पता है रिलायंस इंडस्ट्री। यस दोस्तों, स्पेशल ट्रीटमेंट तो इनको मिलती है, क्योंकि आप सब लोग पता है जो टॉप लेवल की जो कंपनियां रहती है, क्योंकि उनका जो वेटेज रहता है वो बाजार में अच्छी खासी हलचलें क्रिएट करेगा। एंड आप सभी लोगों को पता है ये जो कंपनी है यहाँ पे जो उनकी अर्निंग है 22 तारीख को हम लोगों को पेश करते हुए देखने को मिलने वाली है। एंड आप लोगों को पता है कंपनी बहुत ही नाजुक दौर से यहाँ पे चल रही है। कंपनी खराब नहीं है, बट आप सभी लोगों को पता है कि मार्केट 14,000 को क्रॉस किया एंड रिलायंस इंडस्ट्री ने पूरी जो रैली थी उसमें कोई भी परफॉर्मेंस नहीं दिया। एंड उसके पीछे की वजह मुझे नहीं लगता अभी आप लोगों को बताने की ज़रूरत है। सो डेफिनेटली यहाँ पे देखना है कि रिलायंस इंडस्ट्री को अगर भागना है तो उनके नंबर्स अगर अच्छे रहेंगे तो एक एक्सक्यूज़ मिल जाएगा, चलो अच्छी खासी रैली दिखाए। अगर नहीं दिखाया तो डेफिनेटली और नीचे यहाँ पे गिरावट के चांसेस बढ़ जाते हैं। बट अगेन कहना चाहूँगा ये चीज़ें ही सीखनी है कि गिरावट मतलब इसका अर्थ ये नहीं कि वो ख़त्म हो जाएगी, ये समझ लो, बट लंबे टाइम के लिए वो आपको रिटर्न नहीं जनरेट कर पाएगी, ये एक प्रॉब्लम हो जाएगी। सो ज़रूर आप सभी लोगों को पता है रिलायंस के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ रहने वाली है जो कि हमेशा उनको बचाती है telecom and retail business. So ज़रूर देखना पड़ेगा कि इनके इस वक्त के ये परफॉर्मेंस कैसे रहेगा, क्योंकि इसी के ऊपर हम लोग कह सकते हैं कि रिलायंस का जो एक्सपेक्टेशंस है कि ये अच्छे नंबर्स लाएंगे वो डिपेंड करता है। तो देख लेते हैं कि रिलायंस का परफॉर्मेंस कैसे रहता है। तो ये इस हफ्ते में सबसे मतलब बोले 200 कंपनीज के नंबर्स आने वाले, तो उसमें ये भी कंपनी है। देन दोस्तों अगर हम लोग बात करें तो बजट, आप सब लोगों को पता है बजट के एक्सपेक्टेशन शुरू हो जाते हैं। बजट है फर्स्ट फेब को, बट जैसे मैंने कहा कि मार्केट हमेशा आप लोगों से 10 नहीं 100 कदम आगे चलता है। चलो एटलीस्ट 10 कदम भी हम लोग बोल सकते हैं। मतलब बहुत सारे लोग यहाँ पे क्या करते हैं, गलती कर बैठे कि उनको लगता है कि फर्स्ट फरवरी तभी बाजार में हलचल होगी, ऐसा कुछ नहीं। फर्स्ट फरवरी को तो सब वो बैठे रहेंगे कि हम लोगों ने जो पहले 1-2 हफ्ते सोचा था क्या वो कंप्लीट हुआ कि नहीं, नहीं हुआ तो प्रॉफिट बुकिंग होती है, अगर हुआ तो अच्छा खासा छोटा सा जंप देखने को मिलता है। सो यही खास बात है जो कि रिटेल इन्वेस्टर ने सीखनी है कि अभी की नहीं सोचनी है, आने वाले 2 हफ्ते की, एटलीस्ट 2 हफ्ते पहले की चीज़ों को ट्रैक करना आना चाहिए आप लोगों को कि क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता है। बजट से रिलेटेड मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूँ, आप लोग यहाँ पे प्लेलिस्ट में देख सकते हो। सिर्फ बजट करके भी क्लिक करोगे यूट्यूब के ऊपर एंड आगे मेरे चैनल का नाम लिखोगे Smkc, तो भी आप लोगों को मिल जाएगा कि कौन से सेक्टर के स्टॉक के ऊपर फोकस रखना चाहिए। और भी अलग-अलग सेक्टर के नाम यहाँ पे सामने आ सकते हैं, तो मैं अपडेट आप लोगों को कर दूंगा। तो ये सब कुछ हलचलें कब देखने को मिलेगी, अभी आने वाले ये हफ्ते, 2 ही हफ्ते तो बचे, उसमें ही हम लोगों को ये सारी चीज़ें कवर होते हुए देखने को मिलने वाली है। अनाउंसमेंट आएगी कि इस हफ्ते मतलब, अ, कि बजट में इस सेक्टर को भी कवर किया जा सकता है। जैसे मैंने बीच में वीडियो बनाया था कि इसको हेल्थ सेक्टर को भी बजट में कंसिडर किया जा सकता है। तो हेल्थ सेक्टर के शेयर में एक रौनक आ गई। सो ये सब एक्सपेक्टेशन है कि फ्यूचर में होगा क्या वो तो हमारे हाथ में नहीं है, बट ये सारी चीज़ें मायने करती है। एंड बजट के पहले ये दो हफ्ते बहुत ही ज़्यादा क्रूशल रहने वाले हैं, क्योंकि जैसे मैं बार बार कह रहा हूँ कि बाजार हायर लेवल पे है, एक्सपेक्टेशन फुलफिल नहीं हुई थी, बाजार अच्छा खासा करेक्शन यहाँ पे जरूर दिखाएगा कभी ना कभी। तो ये चीज़ भी क्या रहने वाली, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल यहाँ पे प्ले करने वाली है। एंड सबसे खास बात भी आप लोगों को यहाँ पे पता है कि ये बजट कैसे रहने वाला है कि जो यहाँ पे जो कोविड हम लोगों को देखने को मिला, मतलब आफ्टर कोविड के बाद ये फर्स्ट ही बजट है। एंड आप सभी लोगों को पता है फाइनेंस मिनिस्टर ने बहुत बड़ा अनाउंसमेंट किया कि ऐसा बजट आप लोगों ने कभी देखा नहीं होगा, ऑब्वियसली मतलब आफ्टर द पेंडेमिक वाला। सो एक्सपेक्टेशन भी उन्होंने ये बोल के क्या कर दी, बहुत ही हायर लेवल पे ला, ला के रख दी है। सो अगर वैसा नहीं हुआ, सो आप सभी लोगों को पता है लास्ट टाइम भी बजट के बाद मार्केट हज़ार पॉइंट क्रैश होता, मतलब मैं सेंसेक्स की बात कर रहा हूँ, एंड यूजुअली हो जाता है। सो ज़रूर हम लोग कह सकते हैं कि कितने बड़े बड़े इवेंट्स यहाँ पे होने वाले हैं, तो इसके ऊपर आप लोगों का क्या रहना चाहिए, फोकस बने रहना चाहिए। सो दोस्तों उसके बाद बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ अगर कोई है तो आप सब लोगों को पता है आईपीओ। सो आईआरएफसी का आईपीओ आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, जो उसका टाइम फ्रेम है हम लोग को 18 तारीख से ही मतलब शुरू होते हुए देखने को मिल रहा है, 20 तारीख को यहाँ पे क्लोज होने वाला है। ये सारी चीज़ें हम लोग को ये आने वाले हफ्ते में ही देखने को मिलने वाली है। सो आईआरएफसी आईपीओ के लिए जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है मैंने वापस आप लोगों के लिए यहाँ पे बता दिए। याद रखो, देखो आईपीओ कंपनी खराब नहीं है, बट हम लोगों को सिचुएशन देख के यहाँ पे डिसीजन लेने पड़ते हैं कि लिस्टिंग गेन या फिर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट। सो इससे रिलेटेड ऑलरेडी वीडियो में बना चुका हूँ, इसका लिंक ऊपर आई बटन पे मिल जाएगा या फिर आप यूट्यूब के ऊपर भी सर्च करोगे तो डिटेल आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएगा। सो ज़रूर उस वीडियो को भी आप लोग चाहो तो चेकआउट कर सकते हो। तो आईपीओ से रिलेटेड भी ये हफ्ता बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग यहाँ पे रहने वाला है। और जैसे मैंने कहा कि आईपीओ किसका है, रेलवे कंपनी से जुड़ा हुआ है, तो रेलवे के स्टॉक में भी हम लोगों को अच्छी खासी रिएक्शन देखने को मिल सकती है। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करें कुछ इंपॉर्टेंट फैक्टर्स, जैसे कि आप देख सकते हैं एचसीएल टेक्नोलॉजी अपना इंटरिम डिविडेंड 21 जनवरी को यहाँ पे देने वाला है। और भी बहुत सारी कंपनी, ऐसी एससी कंपनी भी है जो कि फोर्टी फाइव रुपी का इंटरिम डिविडेंड 22 तारीख को यहाँ पे देने, मतलब वो एक्स डेट है, मतलब एडजस्ट हो जाएगा वो भी हम लोग कह सकते हैं, राइट। ये बहुत सारे ऐसे हम लोगों को एक्टिविटी इस यहाँ पे हफ्ते पे यहाँ पे होते हुए देखने को मिलने वाले हैं। किसी कंपनी का बायबैक भी आप लोग देख सकते हो, राइट। 18 जनवरी कल की यहाँ पे यहाँ पे बात हम लोगों को होते हुए देखने को मिल रही। सो ये सारे चीज़ों के ऊपर आप लोगों ने फोकस यहाँ पे रखना चाहिए। उसी के साथ साथ जैसे मैंने आप लोगों को शुरुआत में बताया कि जो बाइडेन, आप सब लोगों को पता है वो ओथ एज अ प्रेसिडेंट यहाँ पे ट्वेंटी जनवरी को हम लोग को ये सारा चीज़ें होते हुए देखने को मिलने वाली है। एंड उन्होंने ये भी कहा था कि इकोनॉमी को बूस्ट करने की भी वो कोशिश करेंगे, उसी से रिलेटेड उनके स्टेटमेंट को क्लोजली वॉच किया जाएगा, उनके एक्शन क्या वर्ड्स के प्रति यहाँ पे आ, काम कर रहे हैं वो भी देखना पड़ेगा। एंड आप सभी लोगों को पता है जो पैकेज ऑलरेडी यहाँ पे सामने आ चुका है लास्ट वीक में डॉलर वन पॉइंट नाइन ट्रिलियन का। सो ये सारी चीज़ें हम लोगों को इंटरनेशनल लेवल के बाजार पे होते हुए देखने को मिलेगी, जिसका प्रभाव हमारे इंडियन मार्केट में भी होते हुए देखने को मिलने वाला है। तो इसके ऊपर भी आप लोगों का फोकस बने रहना चाहिए।
देन दोस्तों आप सभी लोगों को पता है एफ I S D S की एक्टिविटी, तो अभी तक फॉरेन इन्वेस्टर की बात करें तो आप देख सकते हैं लगातार पिछले चार दिनों से भी उनकी बाइंग यहाँ पे बनी हुई है, राइट। बीच में एक बार उन्होंने पैसा निकाला था, हम लोग कह सकते हैं 483 करोड़ 6 जनवरी को, बट एक बार निकाल के कुछ होने वाला नहीं है एंड वो भी बहुत ही छोटा अमाउंट था। बीच में मार्केट गिरावट होने के बावजूद आप लोगों ने देखा कि वहाँ पे एफ I S ने नेट बाइंग ही की थी। मतलब हम लोग कह सकते हैं कि ज़्यादा हम लोगों को यहाँ पे प्रेशर अभी तक मार्केट में जो क्रिएट हुआ है वो बाहरी दुनिया से ही होते हुए देखने को मिला है। सो जब तक एफ I S जो रीज़न रहे बाजार में रैली का वो अभी जब तक नहीं बेचते तब तक तो हम लोग कह सकते हैं कि बाजार में बड़े सेल ऑफ के एक्सपेक्टेशन थोड़े से कम हम लोग को देखने को मिल सकते हैं। देन दोस्तों इंटरनेशनल मार्केट से कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ आएंगे, जैसे कि चाइना की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे चाइना क्या करने वाला है, कल अगर हम लोग बात करें मंडे के दिन ही इंड, जो इंडस्ट्रियल उनका जो प्रोडक्शन एंड रिटेल सेल्स की जो नंबर्स रहेंगे किसका दिसंबर क्वार्टर का, वो यहाँ पे क्या करने वाले, वो पेश करने वाले। तो ज़रूर इसके प्रति भी बहुत कुछ हम लोग को बाजार में हलचलें देखने को मिल सकती है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग बात करें नेक्स्ट कोई कंट्री है तो मतलब कंट्री मतलब यूरो एरिया से अगर हम लोग बात करें तो बहुत कुछ डेटा वेनसडे के दिन आप लोगों को बताना चाहूँगा। इन्फ्लेशन का डेटा दिसंबर का क्या रहा वो हम लोग को यूरोप से हम लोग को देखने को मिलने वाला है। उसी के साथ साथ ईसीबी का जो इंटरेस्ट रेट का डिसीजन रहेगा वो हम लोग को नेक्स्ट दिन थर्सडे के दिन देखने को मिलने वाला है, जो कि यूजुअली जो पुराना था वही हम लोग को स्टेबल रहते हुए देखने को मिलने वाला है। बट स्टिल हम लोग को सारी चीज़ें क्या करनी है, कवर करनी है। एंड अगर हम लोग बात करें अमेरिका की, सो दोस्तों यूएसए में अगर हम लोग बात करें तो बहुत ही इंपॉर्टेंट डेटा थर्सडे के दिन देखने को मिलने वाला है एंड वो है जो जॉबलेस क्लेम का जो डेटा रहता है वो हम लोगों को देखने को वहाँ पे मिलने वाला है। इस, वो, उससे हम लोगों को अंदाज़ा आ जाता है कि कितने लोगों की जो जॉब वहाँ पे छूटी है, मतलब इकोनॉमी की हालत वहाँ पे एग्जैक्टली क्या चल रही है उसका अंदाज़ा हम लोगों को वहाँ पे देखने को मिल जाता है। सो दोस्तों इतने इंपॉर्टेंट न्यूज़ के बाद थोड़ा सा कमोडिटी भी देख लेते हैं यहाँ पे, जैसे कि ब्रेंट क्रूड की बात करें तो बहुत ही अच्छी तरीके से डब्ल्यूटीआई की भी बात करें तो अभी फिफ्टी डॉलर के ऊपर हम लोग को बैरल देखने को मिल रहा है, तो एक अच्छा खासा स्टेबिलिटी देखने को मिल रहा है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग बात करें तो गोल्ड भी आप देख सकते हो फिफ्टी थाउजेंड के बहुत ही करीब यहाँ पे आ चुका है, हालांकि ये फ्लक्चुएट रहता है बट अभी भी बहुत ही अच्छा खासा परफॉर्मेंस गोल्ड ने दिया है। एंड अगर हम लोग डॉलर की बात करें तो 73 के ऊपर फिलहाल परफॉर्मेंस होते हुए देखने को मिल रहा है, but still Indian rupee comparatively अगर हम लोग बात करें डॉलर्स के अगेंस्ट अच्छा कारोबार यहाँ पे कर रहा है। सो आई आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।